नमस्कार साथियों, एक बहुत बुरी खबर, एक बहुत Shocking News निकल कर सामने आई है। पूरे entertainment जगत सदमे में है। आप देख सकते हैं एक और TV ACTOR की heart attack से मृत्यु हो गई है। और देखिए, जैसा कि इस पृथ्वी पर मानव जीवन से बढ़कर कुछ नहीं है, हर हाल में मानव जीवन को बचाया जाना चाहिए, उसकी क्षति को रोका जाना चाहिए। तो चलिए आज अपन बात करेंगे heart attack क्या होता है, ये इतने ज़्यादा इसके केसेस क्यों बढ़ रहे हैं और इसका क्या निराकरण हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं सबसे पहले आपको बता दूं, ये जो साल रहा है बहुत अनफॉर्चुनेट रहा है entertainment जगत के लिए। उनके एक और एक्टर की क्या हुआ, heart attack से मृत्यु हो गई है। इससे पहले सिद्धार्थ शुक्ला जी की हुई थी heart attack से मृत्यु, और इनके मित्र हैं एक जय भानुशाली जी, आप जानते होंगे बहुत बड़े TV ACTOR हैं, उनने ये जानकारी, अ, इंस्टाग्राम में प्रदान की है। और आप देख सकते हैं ये जो Television actor थे Siddhaanth Vir Surryavanshi जी थे, इनको पहले Anand Surryavanshi के नाम से जाना जाता था। आज सुबह इनकी heart attack से मृत्यु हो गई है। ये जिम गए थे, वर्कआउट कर रहे थे, वहां पे कोलैप्स कर गए हैं और ये मात्र 46 साल के थे। और आप देख सकते हैं इनने बड़े-बड़े टीवी शो kusum, Kasautii Zindagii Kay आदि में कार्य किया है, बहुत फेमस थे। और इनकी जो वाइफ है वो भी सुपर मॉडल है, अलीसा रावत जी, और इनके दो बच्चे हैं। तो चलिए अब अपन heart attack पे चर्चा करते हैं। देखिए, heart attack क्या होता है मैं आपको सरल शब्दों में बताऊंगा, बहुत तकनीक में नहीं जाऊंगा, बिल्कुल सरल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करूंगा। तो देखिए, जैसा आपको मालूम होगा अपने शरीर का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जिसे हार्ट कहा जाता है। हार्ट क्या करता है, आपके पूरे शरीर में ना ब्लड को पंप करने की कोशिश करता है, ब्लड को पहुंचाता है पंप करके। और आपके बाकी पूरे शरीर में ब्लड में ऑक्सीजन होती है, वो पहुंचती है और आपका शरीर कार्य करता है, क्योंकि मानव जीवन की जिंदगी के लिए ऑक्सीजन बहुत जरूरी है। तो आप यहाँ देख सकते हैं जो ये आपकी कोरोनरी आर्टरीज है, एक तरीके से समझ लीजिए आपके हार्ट में रास्ते होते हैं, रास्ते इस तरीके से, और इनमें क्या होता है, ब्लड फ्लो होता है, और इससे क्या होता है, ब्लड एक जगह से दूसरी जगह शरीर में पहुंचता है। अब जैसे आप रोड में चल रहे हैं और आपके सामने एक, मान लीजिए आपको रोकने के लिए कोई हर्डल आ जाता है तो आप रुक जाते हैं। इसी तरीके से ये जो इससे ब्लड बह रहा था और मान लीजिए यहाँ पे ब्लड क्लॉट हो जाता है, यहाँ पे कोई हर्डल आ जाता है, ब्लड पास नहीं हो पाता है, तो इस तरीके से आपके शरीर में ब्लड नहीं पहुंच पाएगा, आपका हार्ट ब-, ब्लड को पंप नहीं कर पाएगा, आपकी मसल क्या हो जाएंगी, खराब हो जाएंगी। इस तरीके से क्या है, आपकी बॉडी में heart attack आ जाता है और आपकी मृत्यु हो जाती है। बेसिकली देखिए यहाँ पे देख सकते हैं ब्लड किससे जाता है, कोरोनरी आर्टरीज से जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं ये इस तरीके के रास्ते बने हुए हैं, और इनसे क्या होता है, जब ब्लड जा रहा होता है इनके इन रास्तों में क्या हो जाता है, फैट जमा हो जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे फैटी डिपॉजिट्स हो जाते हैं, जिसके कारण आपका रास्ता क्या हो जाता है, छोटा हो जाता है, सकरा हो जाता है, और कुछ समय बाद यहाँ से ब्लड जा नहीं पाता है, जिसके कारण क्या होता है, ब्लड फ्लो रिस्ट्रिक्ट हो जाता है, उसके कारण आपको heart attack आता है और आपकी मृत्यु तक हो सकती है और मृत्यु हो जाती है कई केसों में। आप देख सकते हैं इसके सिम्टम क्या है, चेस्ट पेन होता है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ लगती है, वीजिंग और कफिंग जैसी चीजें इसके सिम्टम्स होते हैं। अब अपन बात करते हैं इस पे डॉक्टर और विशेषज्ञ का क्या कहना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि बताया जा रहा है कि India is now the chronic heart disease capital of the world. अपने यहाँ बहुत ज्यादा हार्ट, heart attack आ रहे हैं, हार्ट डिसीजेस बहुत ज्यादा हो रही है, heart attack heart disease का एक टाइप है, तो अपन कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड बन गए। और अपने यहाँ इतने ज्यादा क्यों आ रहे हैं, इसका कारण है pollution, depression, increased screen time, आप मोबाइल देखते कितनी देर तक आजकल लोग चलाते हैं, high sugar intake करते हैं, लैक ऑफ exercise, लोग आजकल exercise करने से पीछे हट रहे हैं। तो इस तरीके की जो चीजें हैं ये कहीं ना कहीं heart attack को बढ़ावा देती है और इसके कारण heart attack आते हैं, ऐसा विशेषज्ञों का कहना है।
आप देख सकते हैं पीपल का लाइफस्टाइल बदल चुका है, है ना। स्मोकिंग तो कम हुआ है but still not a satisfactory level. और अल्कोहल के कंजम्पशन के कारण एक कारण है heart attack का, है ना, और बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है अल्कोहल कंजम्पशन। फास्ट फूड की चेन आ चुकी है, आप देख रहे हैं डोमिनोज पिज्जा सब चीज़ें आ चुकी हैं भारत में। और आप देख सकते हैं जो एफ एस एस ए आई होता है जो क्या करता है, एक फूड के एक क्वालिटी, कितना उसमें कौन सा कंटेंट होगा, कितना शुगर होगा, कितना फैट होगा, तो इस तरीके की चीज़ें डिसाइड करता है food standard safety authority of India. तो उसके जो लेवल रिकमेंड किए हैं आपके जो खाते हैं आप चीज़ें, उसके लिए जो भी बाहर के पदार्थ होते हैं, जो भी आपकी फूड चेन्स में यूज़ किए जाते हैं, तो उसमें जो उसके मानक स्टैंडर्ड बनाए सके, बनाए जा चुके हैं सॉल्ट शुगर फैट के लिए, उसको क्या कर रहे हैं बनाने वाले, जो क्या कर रहे हैं उस मानक पर खड़े नहीं उतर रहे हैं, उस मानक को फॉलो नहीं कर रहे हैं, ये भी एक कारण है। अब आपको आई होप वीडियो समझ आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। बहुत सारे कारण होते हैं heart attack के और कैसे बचा जा सकता है, तो रेगुलर exercise करना, है ना, अपने खान पान लाइफस्टाइल को चेंज करना, है ना, और मेडिकली क्या करना, अपने जो बॉडी का चेकअप कराते रहना, समस्या आए तो डॉक्टर के पास जाना, इस तरीके के हजारों उपाय हैं जिसके माध्यम से बचा जा सकता है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। चलिए, thank you, thanks for watching.